दोस्तों यहाँ पर whatsapp ने हाल ही में यहाँ पर अपनी एक न्यू प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया है, जहाँ पर आपने दो दिन पहले यहाँ पर देखा होगा, नहीं तो यहाँ पर किसी को आज भी मैसेज आया है जहाँ पर आपको पॉपअप आया है, जहाँ पर आपको नोट now करना है या फिर एग्री करना है। आपको यहाँ पर ऐसी ऐसी प्राइवेसी पॉलिसी है, टर्म्स एंड कंडीशन है जो कि यहाँ पर आपको एग्री करनी ही पड़ेगी, नहीं तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बेसिकली उसमें यहाँ पर क्या क्या पॉइंट है, सात आठ पॉइंट है जो आप मैं आपको यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ये पॉइंट्स है ना काफी इंपॉर्टेंट है और ये पॉइंट्स आपको जानना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर आप whatsapp यूज करते हो ना तो आपका whatsapp बैन ना हो जाए इसी वजह से। और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन सभी यूजर को पता चलना बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों without wasting any more time, let's go for it. तो दोस्तों सबसे पहला यहाँ पर पॉइंट है, whatsapp पर जो हम यहाँ पर फोटोज भेजते हैं या फिर वीडियोस भेजते हैं वो यहाँ पर whatsapp के सर्वर पर स्टोर होती है या नहीं होती। तो यहाँ पर whatsapp ने इस अपडेट में साफ साफ कहा है कि जो आप यहाँ पर मैसेज सेंड करते हो, फोटो भेजते हो, वीडियो भेजते हो, कुछ भी भेजते हो ना, वो यहाँ पर बेसिकली whatsapp के सर्वर पर स्टोर रहती है। कब तक? जब तक उसे रिसीव नहीं हो जाती। जैसे उसे रिसीव हो गया, उसने सीन कर लिया, डिलीट हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, whatsapp के सर्वर से डिलीट हो जाती है। अगर आपने यहाँ पर जो सेंड किया उसने यहाँ पर तीस दिनों तक रिसीव नहीं किया तो वहाँ पर वो तीस दिन के बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तीस दिन बाद का टैगलाइन है जहाँ पर वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर दूसरा है यहाँ पर इंक्रिप्शन। जी हाँ दोस्तों, बेसिकली हम यहाँ पर whatsapp पर जो चैट करते हैं, मैसेज भेजते हैं, फोटोज भेजते हैं, वीडियोज भेजते हैं, वो यहाँ पर एंड टू एंड इंक्रिप्टेड होते हैं। ये तो आपको पता ही होगा। मेरे अलावा और मैंने जिसको भेजा उसके अलावा यहाँ पर कोई भी उससे मैसेज को रीड नहीं कर सकता है, कोई थर्ड पार्टी पर्सन, यहाँ तक कि whatsapp खुद भी उसे रीड नहीं कर सकता है, ठीक है। और तीसरा अपडेट है यहाँ पर बेसिकली इंस्टॉल करते हैं हम whatsapp, तो whatsapp हमारे यहाँ पर फोन की क्या क्या डिटेल लेता है हमारे फोन से, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, दिखाया गया है कि आपके यहाँ पर कौन सा डिवाइस है, कौन सा कनेक्शन है, मॉडल नंबर कौन सा है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, ओ एस कौन सा है, बैटरी का लेवल कितना है, सिग्नल की स्ट्रेंथ कितनी है, ऐप का वर्जन कौन सा है, ब्राउजर की इंफॉर्मेशन, मोबाइल नेटवर्क पूरा पूरा कनेक्शन कौन कौन सा है, सारी चीजें आपको यहाँ पर वो आपकी ले लेता है, आपके डिवाइस की I P भी ले लेता है। जी हाँ दोस्तों। और चौथा है दोस्तों यहाँ पर लोकेशन से रिलेटेड। बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, लोकेशन हमें हमने फैमिली मेंबर को, किसी फ्रेंड को, किसी को भी शेयर किया। अभी तो यहाँ पर लाइव लोकेशन का ऑप्शन आ गया है जहाँ पर हम लाइव लोकेशन सेंड कर सकते हैं किसी को भी। तो बेसिकली आपके मन में सवाल होगा whatsapp हमारी लोकेशन लेता नहीं लेता, यहाँ पर शेयर करने पर भी लेता है और नहीं करोगे तब भी लेता है। जी हाँ दोस्तों, आपने आपकी लोकेशन कहीं पे भी शेयर नहीं करी, लोकेशन ऑन भी नहीं करी, फिर भी यहाँ पर वो आपके I P address से आपकी लोकेशन को ले लेता है। ये भी यहाँ पर whatsapp ने इस अपडेट में साफ साफ कहा है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये अपडेट आपको कब से पहले मतलब एग्री करना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा, बैन हो जाएगा, आप उसे वापस एक्सेस नहीं कर सकते हो। अगर आपने इसने नोट now कर दिया तो आठ फरवरी के बाद, जी हाँ दोस्तों आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद आप इसे एक्सेस नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों पांचवा यहाँ पर Facebook के साथ ये हमारे कौन कौन से डाटा को शेयर करता है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि Facebook की ही कंपनी है, whatsapp भी उसी का ही ब्रांड है, तो बेसिकली उसने खरीद रखा है। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पर सारी चीज़ें क्या क्या शेयर करता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर आपकी अकाउंट का रजिस्ट्रेशन, कौन सा फोन नंबर है, ट्रांजेक्शन का डाटा, सर्वर रिलेटेड इंफॉर्मेशन, सारी की सारी चीज़ें आपके सारे जो है ना मतलब पूरा कच्चा चिट्ठा भेज देता है वो Facebook को, पूरा का पूरा लुट गया। मतलब इतनी सारी प्राइवेसी प्रोटेक्शन यार, क्या है, एंड टू एंड इंक्रिप्शन ठीक है, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे यहाँ पर, लेकिन ये सारा शेयर होता है। उसके अलावा एक और है यहाँ पर, वो यहाँ पर whatsapp ये सारी इन्फॉर्मेशन आपसे क्यों ले रहा है, बेसिकली इसके पीछे का एक रीजन भी है। जी हाँ दोस्तों, एड की पॉलिसी। बेसिकली यहाँ पर क्या है कि आपको कभी कभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि यहाँ पर इन्होंने तो साफ कहा है कि हम आपको जो भी डाटा ले रहे हैं वो एड दिखाने के लिए नहीं ले रहे हैं, लेकिन यहाँ पर फ्यूचर में ये हो सकता है कि जैसे ही हम यहाँ पर एड दिखाएंगे आपको, personalise ad, interest based ad दिखाएंगे, तो बेसिकली आपको वहाँ पर देना पड़ेगा, हम अपडेट कर देंगे आपको, यहाँ पर वो अपडेट आ जाएगा, लेकिन एड की पॉलिसी के लिए भी यहाँ पर ये रूल है। और नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर मिनिमम एज। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर whatsapp ने साफ साफ कहा है कि यहाँ पर whatsapp बारह साल के बच्चे भी चलाते हैं, दस साल के बच्चे भी चलाते हैं, तो इसी वजह से यहाँ पर उसने रेस्ट्रिक्शन कर दिया, सोलह साल से ऊपर के ही बच्चे ही यहाँ पर whatsapp चला पाएंगे, उससे नीचे के बच्चे यहाँ पर whatsapp नहीं चला पाएंगे। whatsapp का कितना ज़्यादा क्रेज था हो गया यहाँ पर, इसी के लिए क्लैपिंग। और दोस्तों फाइनल पॉइंट जो कि बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह है यहाँ पर आप कोई भी चीज़ whatsapp पर फॉरवर्ड करते हो, किसी ग्रुप में शेयर करते हो, किसी को भेजते हो, वो फर्जी है एक तरह से, मतलब गलत इन्फॉर्मेशन आप फॉरवर्ड करते हो, शेयर करते हो ना। बेसिकली क्या होता था पहले तो आपको यहाँ पर शेयर करने की फुल यहाँ पर फ्रीडम थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब क्या होगा कि जैसे आपने कुछ भी गलत चीज़ जो वायोलेशन है, कुछ भी वायोलेशन करती है यहाँ पर उस पोस्ट से रिलेटेड, तो आपका जो whatsapp अकाउंट है बिना इन्फॉर्मेशन पे, बिना नोटिफिकेशन के बैन, डिलीटेड परमानेंटली, कभी उसको वापस नहीं कर सकते आप। तो यहाँ पर सोच समझ के फॉरवर्ड कीजिएगा, कुछ भी गलत इन्फॉर्मेशन फॉरवर्ड मत कीजिएगा, जो आ रही है उसे पढ़ लो, बाकी सारी की ऐसी की तीन तैसी कराने दो, उसके काम नहीं करना, फॉरवर्ड नहीं करना। आपको सारी प्राइवेसी पॉलिसी इतनी प्रोटेक्टेड कर दी है whatsapp ने कि यार मैं तो हद हो गया, इतने सारे पॉइंट है, अगर आपने एग्री कर दिया तो ये सारे पॉइंट को आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। मैंने तो एग्री कर दिया क्योंकि यार whatsapp चलाना है तो करना ही पड़ेगा, आठ फरवरी के पहले पहले आपको भी करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों आशा रखता हूँ आपको यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, bye bye, good day, take care.